Apply the Norton's theorem to find current flowing through four ohm resistance. यहाँ पे हमारे को Norton's Theorem लगाना है और ये फोर ओम के अंदर कितना करंट फ्लो हो रहा है उसको फाइंड करना है। सोल्यूशन, तो हमारे पास में आर एल का वैल्यू है फोर ओम। सपोज ये टर्मिनल ए है और ये टर्मिनल बी है, तो हमारे को इसके अंदर का करंट फाइंड करना है। तो इससे पहले हमारे को बनाना पड़ेगा नॉर्टन्स इक्विवेलेंट सर्किट, और नॉर्टन्स इक्विवेलेंट सर्किट के लिए हमें चाहिए आर एन यानी नॉर्टन्स रेजिस्टेंस और I N यानी नॉर्टन्स नॉर्टन्स करंट। ये नॉर्टन्स रेजिस्टेंस आर एन और ये नॉर्टन्स करंट यानी I N. सो सबसे पहले हम फाइंड करेंगे R N. To find R N हमारे को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो आर एल था उसको रिमूव करना पड़ेगा, यानी यहाँ पे जो फोर ओम का रजिस्टर था उसको हमारे को रिमूव करना पड़ेगा और यहाँ पे बन जाएगा आर एन। और उसके बाद में अगर सर्किट में वोल्टेज सोर्स है तो उसको शॉर्ट सर्किट करना पड़ेगा और अगर करंट सोर्स है तो उसको ओपन सर्किट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये टेन वोल्ट का वोल्टेज सोर्स है इसलिए हमने इसको शॉर्ट सर्किट करे। उसके बाद में ये टर्मिनल ए और बी के बीच में का जो रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा आर एन। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये सिक्स ओम और ये सिक्स ओम ये एक दूसरे के पैरेलल में कनेक्टेड है। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो उसका वैल्यू आता है थ्री ओम। तो हम ये दोनों रजिस्टर रजिस्टर्स को रिप्लेस कर सकते हैं बाय थ्री ओम। तो हमने यहाँ पे रिप्लेस करे थ्री ओम से। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं ये थ्री ओम और सेवन ओम ये कनेक्टेड है सीरीज में, तो ये हो जाएगा three plus seven, three plus seven यानी टेन ओम। तो अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि टेन ओम पैरेलल में कनेक्टेड है ट्वेल्व ओम के साथ में। So ten ohm parallel with twelve ohm, तो ये हो जाएगा ten into twelve divided by ten plus twelve. इसको सॉल्व करने के बाद में वैल्यू आता five point four five ohm. तो ये वैल्यू रहेगा आर एन का। So therefore R N is equal to five point four five ohm. उसके बाद में हमारे को फाइंड करना है I N, यानी I N find करना है हमारे को। तो I N find करने के लिए हम क्या करेंगे, सर्किट को रीड्रॉ करेंगे और टर्मिनल ए और बी के बीच में आर एल कनेक्टेड था तो वो आर एल को रिमूव करेंगे और टर्मिनल ए और बी को शॉर्ट कर देंगे और उसके अंदर से जो करंट फ्लो होगा उसको बोलेंगे हम शॉर्ट सर्किट करंट यानी I S H. अब ये जो शॉर्ट सर्किट करंट रहेगा ये करंट रहता I N यानी नॉर्टन्स करंट। तो हमारे को ये फाइंड करना है। तो अब हम यहाँ पे देख सकते हैं टर्मिनल ए और बी ये शॉर्ट है, तो इसके शॉर्ट रहने की वजह से क्या रहेगा, इसका जो ये ट्वेल्व ओम रहेगा इसकी वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएंगी। तो इसको हम यहाँ से रिमूव कर सकते हैं।
तो हमने इसको यहाँ से रिमूव कर दिए, है ना। उसके बाद में हमारे को फाइंड करना है ये I N, तो यहाँ पे हम लगा सकते हैं current division rule. So by using current division rule, current division rule के अंदर क्या रहता है, अगर हमारे को इस ब्रांच के अंदर का करंट फाइंड करना है, हमारे को फाइंड करना है ये I N, तो I N is equal to रहेगा टोटल करंट, यानी ये पूरे सर्किट में कितना करंट फ्लो हो रहा है वो रहेगा टोटल करंट I. उसके बाद में उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे पैरेलल ब्रांच रेजिस्टेंस से, यानी ये सेवन ओम के पैरेलल में जो रजिस्टर रहेगा, यानी यहाँ पे सिक्स ओम है, तो उसको हम उसको हम क्या करेंगे six divided by six plus ये वाला सेवन ओम, तो इसको हम बोलते हैं current division rule. Total current multiplied by parallel branch resistance divided by total, that is six plus seven. तो इसको हम सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने से पहले हमारे को टोटल करंट I का वैल्यू फाइंड करना पड़ेगा। तो टोटल करंट I का वैल्यू हम फाइंड कर सकते हैं बाय यूजिंग ओहम्स लॉ, और ओहम्स लॉ क्या बोलता है, I is equal to V by R. तो यहाँ पे वी का वैल्यू कितना है टेन वोल्ट, और आर का वैल्यू, ये आर का वैल्यू यानी रेजिस्टेंस का वैल्यू हमारे को फाइंड करने के लिए हमारे को ये रेजिस्टर्स को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं ये सिक्स ओहम कनेक्टेड है सीरीज में, ये सिक्स ओहम और सेवन ओहम के पैरेलल के साथ में, यानी ये सेवन ओहम और ये सिक्स ओहम पैरेलल में कनेक्टेड है और ये दोनों भी सीरीज में कनेक्टेड है ये वाले सिक्स ओहम के साथ में। तो ये हो जाएगा six plus seven into six divided by seven plus six. इसको सॉल्व करेंगे तो आता value one point zero eight ampere. One point zero eight ampere ये टोटल करंट है, यानी ये पूरे के पूरे सर्किट में one point zero eight ampere का करंट फ्लो हो रहा है। अब हमारे पास में ये आई का वैल्यू आ गया, तो इस पर से हम निकाल सकते हैं I N. तो I N is equal to होगा total current I multiplied by six divided by six plus seven. अब यहाँ पे हम ये आई का वैल्यू पुट कर सकते हैं, तो इसको सॉल्व करेंगे तो हम I N का वैल्यू मिलेगा zero point four nine eight ampere. अब हमारे पास में I N का वैल्यू है, उसके बाद में आर एन का भी वैल्यू है और आर एल का भी वैल्यू है। तो इस पर से हम नॉर्टन्स इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ कर सकते हैं। तो नॉर्टन्स इक्विवेलेंट सर्किट के अंदर क्या रहता, एक करंट सोर्स रहता है और उसके पैरेलल में रजिस्टर रहता है। तो इसको हम करंट सोर्स को हम बोलते हैं I N, और जो रजिस्टर रहता है पैरेलल में उसको हम बोलते हैं आर एन। ये रहता है नॉर्टन्स करंट और ये ये रहता है नॉर्टन्स रेजिस्टेंस, और इसके साथ में हम पैरेलल में कनेक्टेड करेंगे आर एल। तो आर एल का वैल्यू कितना है फोर ओहम, नॉर्टन्स रेजिस्टेंस का वैल्यू है five point four five ohm, और I N का वैल्यू अभी हमने निकाले zero point four nine eight ampere. अब हमारे को फाइंड क्या करना है क्वेश्चन के अंदर, apply the Norton's theorem to find current flowing through four ohm resistance, यानी हमारे को ये फोर ओहम के अंदर का करंट निकालना है। तो ये आर एल है हमारा, ठीक है। तो इसके अंदर जो करंट फ्लो होगा लेट से वो है I L. तो I L is equal to रहेगा, यहाँ पे हम अगेन करंट डिवीजन का यूज़ करेंगे, Current Division Rule का, ठीक है। तो I L is equal to रहेगा टोटल करंट, टोटल करंट यानी zero point four nine eight, यहाँ पे हमने लिखे zero point four nine eight multiplied by parallel branch resistance. अब ये I L, ये वाली ब्रांच का पैरेलल रेजिस्टेंस कौन सा है, ये वाला, तो उसका वैल्यू कितना है 5.45। तो हमने यहाँ पे लिखे 5.45 डिवाइडेड बाय सेम वैल्यू यानी 5.45 प्लस ये वाला रेजिस्टेंस, यानी ये I L, I L के ब्रांच का जो रेजिस्टेंस है वो यानी 4 ओम, यहाँ पे हम लिखेंगे 4 ओम। अब इसको सॉल्व करेंगे तो I L का वैल्यू कितना आता है 0.287 एम्पियर। तो ये हमारा फाइनल आंसर है।